हेलो एवरीवन, अगर आप भी सुबह शाम बर्तन घिस घिस कर थक चुके हैं और आपकी मेड की आए दिन की छुट्टियों से पक चुके हैं तो चलिए आप सीखते हैं dishwasher चलाना। तो dishwasher चलाने के लिए आपको दो चीज़ें ज़रूर से ज़रूर पता होनी चाहिए। पहली चीज़, यूटेंसिल्स जितने ज़्यादा गंदे हैं आपको उतना ज़्यादा वाटर का टेम्परेचर सेलेक्ट करना है। दूसरी चीज़, बर्तन लोडिंग करते टाइम आपको बहुत सही तरीके से बर्तन लोड करना है, वरना आपके बर्तन क्लीन नहीं निकलेंगे।
चाय किसे पसंद नहीं होती है और उतने ही ज़्यादा दिक्कत आती है चाय के बर्तनों को dishwasher में धोने में। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे वॉश करना है। तो सबसे पहले चाय के बर्तनों को आपको गलाना बहुत ज़रूरी है। अब उससे आप डायरेक्टली dishwasher में सोक करके रखिए या फिर वॉश बेसिन में गलाकर उसके बाद लोड कर। चाय के बर्तन को आपको लोअर शेल्फ में ही रखना है और उस जगह रखना है जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पानी बर्तन के अंदर आ सके। और आपको अगर अभी भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक ट्रिक यूज़ कर सकते हो जिसमें आप एक दो से तीन बूंद जो लिक्विड डिटर्जेंट होता है वो अपने टी पॉट के अंदर डाल सकते हो लोड करने से पहले। लेकिन ये जो ट्रिक है ये आपको एक से ज़्यादा बर्तन में नहीं करनी है और ज़्यादा जो है लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ नहीं करना है, वरना धुलने के बाद आपके dishwasher में थोड़ा सा जो है फॉर्म रह जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह के बर्तनों को dishwasher में वॉश किया जा सकता है। तो सबसे पहले अगर आप कोई नया यूटेंसिल परचेस करके लाए हैं तो आप उसकी बॉक्स पर dishwasher सेफ सिंबल चेक कर सकते हैं। अगर ये सिंबल नहीं दिया गया है तो आप आगे वीडियो में दिखाई गई बातों से पता कर सकते हैं। ग्लास के बर्तनों को आपको हमेशा अपर शेल्फ में ही धोना है और अगर आप दूसरे स्टील के या और दूसरे बर्तन भी ग्लास के साथ में धोना चाहते हैं तो हमेशा लोवेस्ट टेम्परेचर पे ही बर्तन धोए। एल्यूमिनियम के बर्तन यूज़ करना है तो हमेशा आप टेफ्लॉन कोटेड या हार्ड आयनाइज्ड बर्तन यूज़ कर सकते हो, लेकिन स्टिल आप रेगुलर कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसे हमेशा सबसे ऊपर वाली शेल्फ में रखें और सबसे लो टेम्परेचर पर वॉश करें ताकि जो है उसमें डिसकलरेशन ना हो सके, बिकॉज एल्यूमिनियम हाई टेम्परेचर में अगर ट्रीट होता है तो वो डिसकलर हो जाता है। प्लास्टिक की अगर बात करें तो जो भी अच्छे मटेरियल के कंटेनर्स है वो आप धो सकते हो, लेकिन जो सूटेबल है वो पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल है। लेकिन इससे भी ज़्यादा ध्यान आपको इस बात का रखना है कि वो बीपीए फ्री ज़रूर हो। और प्लास्टिक को तो आपको ज़रूर अपर शेल्फ में ही धोना है, वरना वो क्रैक हो सकता है। इस तरह के जो मुश्किल से धुलने वाले बर्तन होते हैं जैसे मिक्सर ग्राइंडर के जार और ग्रेटर वगैरह, इन्हें धोने में बड़ी मुश्किल आती है, लेकिन ट्रस्ट मी ये सारे जो बर्तन हैं ना ये dishwasher में बहुत इजीली और बहुत हाथों से भी ज़्यादा साफ धुलते हैं।
जले हुए बर्तन dishwasher में कुछ इस तरह से क्लीन होंगे, वो ठीक से क्लीन नहीं होंगे, लेकिन जले हुए बर्तनों को अगर आप
हैंड वॉश करते टाइम अगर dishwasher tablet का इस्तेमाल करेंगे तो बर्तन काफ़ी ज़्यादा क्लीन निकलेंगे और आपको स्क्रब यूज़ नहीं करना है, आपको डायरेक्ट dishwasher tablet से जो है जले हुए एरिया पर स्क्रब करना है।
dishwasher के इस कंपोनेंट में डलती है dishwasher tablet. वैसे dishwasher tablet की जगह dishwasher नॉर्मल वॉशिंग पाउडर अगर आप यूज़ कर सकते हैं तो उसका जवाब है नहीं, because dishwasher tablet में और भी कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि ब्लीच, एंजाइम्स, और ये सब एक स्पेसिफिक क्वांटिटी में होते हैं। और अगर आप नॉर्मल वॉशिंग पाउडर यूज़ करोगे और वो किसी भी क्वांटिटी में अगर आपने यूज़ कर लिया तो आपके dishwasher का हाल कुछ इस तरह का होगा और ये बहुत आपका खर्चा बढ़ा सकता है। वैसे आप dishwasher की टैबलेट्स को वॉशिंग machine ड्रम धोने के लिए, आपके जो सफ़ेद बेडिंग टॉवल्स और सफ़ेद क्लोथिंग है उसे ब्लीच करने के लिए, माइक्रोवेव ओवन्स को क्लीन करने के लिए, गैस स्टोव धोने के लिए और बहुत सारी चीज़ों में और भी यूज़ कर सकते हो। और अंदर के कंपार्टमेंट में जो डलता है सॉल्ट, वो टेबल सॉल्ट ही होता है जिसे कॉशियर सॉल्ट बोलते हैं, लेकिन वो टेबल सॉल्ट से ज़्यादा बड़ा होता है ताकि वो ज़्यादा लंबे टाइम तक चले। अगर आप टेबल सॉल्ट यूज़ करोगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। वैसे सॉल्ट हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि जो आपका वाटर है वो सॉफ्ट हो सके, और अगर आपके एरिया में सॉफ्ट वाटर आता है तो आपको वैसे भी सॉल्ट को ज़्यादा बार रिफ़िल नहीं करना पड़ेगा, लेकिन स्टिल आपको सॉल्ट डालना ज़रूर है अगर आपके एरिया में सॉफ्ट वाटर आता है तो। अब यहाँ पे डलता है रिंजेड।
क्या रिंजेट परचेस करना ज़रूरी है?
वैसे रिंजेड सिर्फ बर्तनों को ड्राई करने के काम आता है। ड्राई भी उस तरह जैसे कि जो ग्लास के आइटम्स हैं उन पर ड्राई वाटर ड्रॉपलेट्स जो बन जाते हैं उनके लिए यूज़ होता है। तो अगर आप इसे स्किप भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये पॉकेट फ्रेंडली है या नहीं। वैसे आपने ज़्यादातर सुना होगा कि dishwasher में जनरली दो, तीन या चार घंटे में डिशेज वॉश होती है। अगर एक कॉमन जो प्रोग्राम है वो है इको मोड, जो काफ़ी सारे dishwasher में आता है।
वैसे इको मोड तीन से चार घंटे लेता है, बट ये इलेक्ट्रिसिटी भी सेव करता है क्योंकि ये बीच बीच में रेस्ट पर चला जाता है, इसीलिए सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड मोड है। वैसे मैं दिन में एक बार थर्टी मिनट्स वाला प्रोग्राम यूज़ करती हूँ, जिसका मुझे three fifty to four hundred monthly charges electricity का आता है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि ये आपके लिए कितना पॉकेट फ्रेंडली है। अगर आप वीक में एक बार डीप क्लीनिंग करते हैं तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप dishwasher में वॉश कर सकते हैं, जैसे
kitchen exhaust filter,
exhaust fan cover, refrigerator shelves, rubber doormat, soap dish, toothbrush holder, kids and dogs toys जो बैटरी ऑपरेटेड ना हो, gardening tools, light fixtures, manicure and pedicure tools,
light weighted flower pots and many more items.
अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
Bye bye.
Bye bye.